Hello Friends, आज मैं आपको 2016 की आसकर विनिंग मूवी Moonlight Explain करने वाला हूँ हम बजबन से लेकर जैसे बड़े होते जाते हैं और इसके साथ-साथ ही अपने identity पाल लेती है इसी एक सब्जेक्ट पर यह मूवी है यह मूवी इसके साथ बहुत सारे lessons हमें सिखा कर जाती है तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा first character One हमें दिखता है One जो होता है यह एक drug dealer होता है इसके नीचे बहुत सारे आदमें काम करते है इसके जो drugs होते है यह इदिस्ट्रिब्यूट करते है वान एक जगा आया है यह हमें दिखता है और इसका जो drug dealer होता है इससे पता विगरा पुछता है क्या चल रहा है यह सब उससे पुछता है जब इसको पता चल जाता है कि business विगरा किस तरह से चल रहा है इसके बाद वो आज से चला जाता है नेक सीन में हम देखते है कि एक चोटे से लड़की की पीछे बहुत सारे लड़की भाग रहे है इसे यह सब मारने वाले होते है तो यह बहुत जोर से भाग रहा होते है यह हमारा main character है और इसका नाम है Shiron इसे सब little बुला थे है यह भाग भाग कर एक सुमसांग building में आ जाता है वो आवो छुप जाता है जो जोआन था इसका काम हो चुका है तो वो directly इस building में आ जाता है यह जो building होती है यह बहुत सारे लोगs drugs करते है यह हमेशा इस building को चेक करता रहता है क्योंकि यह drugs sell करता है और इसे जादा कुछ trouble नहीं चाहिए यह जो बंदर आता है तो little को देखता है little बहुत दरा हुआ होता है वो कहता है कि मुझसे डरने के कोई भी ज़रूत नहीं है मैं यहाँ से जा रहा हूँ उसे वो बहार आने के लिए बोल रहा होता है यहाँ नहीं रुख सकता है यह सब उसे कहता है little बहुत दरा हुआ होता है और वो बहार नहीं आ रहा होता तो हो कहता है कि यहाँ से मैं अब रेस्टोरन में जाने वाला हूँ तुम मेरे साथ आ सकते हो हम दोनों लांच कर सकते है little फिर मान जाता है और यह दोनों रेस्टोरन में आ जाते है यह से बहुत सारा खाना देता है और फिर पुछता है कि तुम कहा रहते हो मज़े तुमारे घर तुमें छोड़ना पड़ेगा मैं तुमें ऐसे मेरे बिल्निंग्स में नहीं छुपने दे सकता one little से बुलवाने के लिए उसका जो खाना होता है यह प्लेट जीन लेता है little अब और भी सटडाउन हो जाता है फिर वो बोलता है कि मैं तुमें इसे नहीं करने वाला उसका खाना उसे वापस दे देता है उसे कहता है कि जितना टाइम तुम लेना है तुम ले सकते हो वान लीटल को फिर अपने गल्फरेंड के पास लेकर आता है वो कहता है कि ये तुम से कुछ न कुछ तो बूलवाई लेगी वान की गल्फरेंड का नाम देरेसा होता है एरेसा लीटल के पास बेटती है जब रात होचाती है तो उसे डिनर देती है एरेसा जब उसे पूछती है तब ये कुछ भी बोलनी रहा वो कहती है कि पहले तुम सब कुछ खापी लो उसके बाद हम बात करेंगे वहान कहता है कि ये वो सही से करता है पर कुछ बोलता भी नहीं लेज़ा कहती है, यह कोई भी फोस नहीं करने वाला बोलने के लिए लेज़ा कहता है, कि मेरा नाम Shiron ए पर मुझे सब लेजल बुलातें वो कहती है, मैं तुम्हें तुमारे नाम से ही बुलाूंगी ये फिर थोड़ी थोड़ी बादी करता है और कहता है कि वो कहा रहता है ये अभी घर जाने के लिए रेड़ी नहीं होता ट्रेसा बोलती है कि आज रात तक तुम यहां रह सकते हो कल सुबा वान उसे छोड़ कर आएगा नेक्स दिन वान लिटल को उसके घर चोड़ने आता है उसकी मदर होती है इसके लिए बहुत ही वरिट होती है वो लिटल को कहती है तुम्हें घर आना था तुम कहा चले गए थे वान को देखकर यहां बहुत ही परेशान होती है वान कहता है कि उसने इससे कहा बाया था वान अब यहाँ से जाने वाला होता है तो लीटल से हाइफाव लेना चाहता है लीटल के जो मदर होती है यह उसे नहीं करने देती है लीटल को अंदर लेकर जाती है लिटल जब तीवी लगाने लग जाता है तो उसे कहती है अब तुम्हे टीवी में लगाने ने दूँगी उसे बुक पढ़ने के लिए बोलती है नेकसिन में हमें दिखता है कि लिटल अपने फ्रेंड्स के साथ खेल रहा होता है यह फुटबॉल खेल रही होते है जो सब लड़के होते हैं बहुत ही strong होते है शायरान इनसे keep up नहीं कर पाता थोड़ी देर बाद यहां से निकल बढ़ता है उसके पीछे पीछे उसका एक friend होता है Kevin वो आने लग जाता है वो कहता है कि मुझे भी अब इतना interest नहीं इनके साथ खेलने में यह दोनों फिर बात करने लग जाते है Kevin कहता है कि तुम बहुत ही soft हो ऐसा होने लगता है तुम्हें कभी-कभी उन्हें दिखाना चाहिए कि तुम soft नहीं हो लिटल भी इसके लिए agree करता है Kevin फिर उससे धक्का देता है वो कहता है कि मुझे दिखाओ कि तुम soft नहीं हो यह दोनों फिर एक दूसरे के साथ लड़ने लग जाते है और यह जब खतम हो जाता है तब Kevin उससे कहता है कि इसी तरह से तुम्हें अब उनसे भी fight करना है Kevin एक अच्छा friend होता है वर्ल्ड में कैसे उसे रहना है यह उसे यहां सिखाता है नेक्स दिना में दिखता है कि वोन के पास फिर से लिटर आ चुका है वोन फिर उसे बीच पर ले कर जाता है यह दोनों जब पानी में जाते है तब उसे तेरना कैसे यह सिखाता है यह हो जाने के बाद वो बीच के सैंड पर विटते है वान अपने बच्पन की स्टोरी सुनाता है वो कहता है कि एक दिन हम ब्लॉक पे खेल रहे थे तोड रहे थे तब एक ओर लेडी मुझे मिली थी यह रात थी तब उसने मुझे कहा था जब ब्लैक लोग रात में घुमते है मुनलाइट उन पर पड़ता है तो ब्लॉ चमकते है वो मुझे तब से ब्लॉ बुलाने लग गई थी लिटल उसे पूछता है क्या तुमारा नाम ब्लॉ है वान कहता है कि नहीं मेरा नाम ब्लॉ नहीं है तुम किसी और को decide नहीं करने दे सकते कि तुम क्या बनने वाले हो तुम क्या हो, तुम क्या करने वाले हो ये कभी ना कभी तुमें ही decide करना पड़ता है रात में वान लिटल को छोड़ने के लिए आता है उसे थोड़ी सी pocket money भी दे देता है लिटल की मदर वान की मुँपर ही दर्वाज़ा बन कर लेती है लिटल की मदर के साथ वार एक आदमी आच आया हुआ होता है लिटल के साथ उसके जो friend होते है यह हमेशा उस पर pick करते रहते है उसे कभी भी chain से नेरेन देते Nixon में रात दिखाए गई है और one street पर होता है street पर अपना जो dealer होता है उसके साथ खड़ा हुआ होता है वो अपने dealer को कह रहा होता है कि किसी को भी यहाँ smoke करने मत देना वो जो sale करते है यह कभी भी उसका धुआ यहाँ से निकल रहा है यह किसी को पता नहीं चलना चाहिए थोड़ी देर बाद जब वो देखता है तो पर एक गाड़ी से smoke आ रहा होता है अपने dealer को टाटता है और वहाँ इस situation को handle करने के लिए चला जाता है इस गाड़ी में जब वो देखता है तो लिटल की मदर और जो आदमी पहले हमें दिखाये कहा था यह वहाँ बेठे हुए है और यह दोनों smoke कर रहे है वान इन दोनों को डाटता है और फिर लिटल की मदर इस पर चीट जाती है उससे पताता है कि लिटल हमेशा उसके पास आ चाता है वो चीट कर उससे कहती है क्या तुम उसे बड़ा करने वाले हो वान कहता है कि मैं नहीं तो क्या तुम करोगी यानि कि वो ड्रग सवगरा करती है तो अच्छी मदर नहीं है ऐसा उससे कहता है लिटल की मदर कहती है तुम भी ड्रग डिलर हो तुम भी उसे बढ़ा नहीं कर सकते क्या तुम उसे बताओगे कि लड़िये उसे क्यों चिटाते है लिटल गे होता है इसलिए उसे सब बहुत ही ट्रबल देते है लिटल अभी छोटा है इसलिए उसे पता नहीं है इसे किसी ना किसी को तो बताना पड़ेगा इसलिए उसे पूछ रही होती है क्यों उसे जता रही होती है ये सब बताना One की responsibility नहीं है लिटल की मदर रख्स करती है बैट कमपनी मों रहती है इसलिए One के पास वो हमेशा आता रहता है एक दिन सुबा भी वो ऐसे ही आया हुआ होता है वो टेबल पर साइड पर बैटा होता है One केता है कि तुम्हें सेंटर में बैटना चाहिए इससे तुम सब लोगों को देख सकते हो लिटल बैट कर उसे कहता है कि मेरे मदर को मैं हेट करता हो One केता है कि मैं भी मेरी मदर को हेट करता था पर जैसे तुम बड़े होगे तब तुम्हें पता चलेगा कि यह बहुत ही गलत था, मैं अब उसे बहुत ही जादा मिस करता हूँ लिटल वॉन से क्वेस्चन पुछता है, वो कहता है कि सब लोग मुझे एक फैगट बुलाते हैं, इसका क्या मतलब होता है वोन कहता है कि गे लोग को बुरा फिल कराने के लिए कुछ लोग यह एक वर्ड यूज करते हैं लिटल पुछता है कि क्या मैं गे हूँ, तो वो कहता है कि तुम्हें फिगर आउट करना पड़ेगा, यह कोई तुम्हें नहीं बता सकता टेरे से बोलती है कि तुम्हें ये लोग बोलते हैं ये सही नहीं है ये तुम्हें ये नहीं बुला सकते है वहाँ से बुछता है कि क्या तुम ड्रग्स सेल करते हो वहाँ बोलता है कि हाँ आप में ड्रग्स सेल करता हो लिटल की मदर यह पाय करती है, ड्रग्स करती है, यह सुनकर वह वहाँ से उठकर चला जाता है इस मुवे में हमें लिटल के अलग अलग टाइम पिरेट दिखाये जाएंगे जो फर्स टाइम पिरेट था, उसका नाम इन्होंने लिटल रखा था अब जो नेक्स टाइम पिरेट आता है, इसमें लिटल टीनेज में है, उस स्कूल में वगरा है और इस पिरेट का नाम उन्होंने शायरान रखा है, यानि कि लिटल से शायरान तक इसकी ट्रांजिशन जो है, यह हमें आप दिखाई जाएगी यह टाइम पिरेट स्टार्ट होता है, और हमें दिखता है कि लिटल को जिस तरह से बच्चे बच्चे बच्च्पन में चिड़ा थे थे, अभी वी वैसे ही चिड़ा रहे है क्लास्रूम में उसे कुछ बच्चे चिड़ा रहे होते है और हो कुछ बोल देता है इसी वज़े से वो detention में आ जाता है उसके बच्पन का फ्रेंड केविन भी हमें दिखता है ये भी detention में होता है जब लिटल उसे पूछता है कि वो क्यों detention में तो केविन उसे कहता है कि मैं एक लड़की के साथ intimate हो चुका था और इस स्कूल में होता है तो इसलिए एक प्रोफेसर इसे पकड़ लेता है अब इडिटेंशन में है केविन उसे कहे कर जाता है कि ये बात किसी को भी पता नहीं चली चाहिए लिटल जब घर पर आता है तो उसकी मदर उसे कहती है कि आज रात तुम यहां नहीं रुख सकते है आज मेरे पास company है यानि कि उसके पास कोई आने वाला है इसलिए लिटल फिल टेरेसा के पास आ जाता है टेरेसा लिटल को खाना अगरा देती है और खुद पीने लग जाती है वो कहती है क्या तुम्हें में ड्रिंग्स दू यह वो जोक कर रही हुती है क्योंकि गवान जो था वो हमेशा उसे ड्रिंग्स देता था हमें यहाँ पता चलता है कि गवान अब घुजर चुका है लीटल गवान के बारे में ज़्यादा खुश नहीं बोलता क्योंकि वो उसके लिए फादर फिगर जैसा था लीटल सर नीचे रखकर अपना खाना खा रहा हुता है तेरेस हो से कहती है यह सा डर डर कर तुम्हें मेरे हाउस में नहीं रहना है तुम इस घर में प्राइड से अपना सर उपर रखकर रह सकते हो लीटल सिर्फ नौर करता है वो कहती है कि मैंने जो सब का है वो तुम्हें फेज से कहना है वो जादा बोल सके इसलिए उसे ट्रेन करती है रात होती है तुम्हें बेड बनाना नहीं आता और One को भी bed बनाना नहीं आता था लिटल को रात में सपने में अपना friend दिखता है सुबह होती है नेक्स दिन लिटल अपने घर जाता है इसके जो मदर होती है यह घर के बाहर होती है और डरवाजा लॉख हो चुका होता है उसे दरवाजा खोलने के लिए बोलती है और इसके बाद उसे पैसे मागने लग जाती है यहाँ इसकी मदर हमें ट्वीची दिखती है यानि कि इसको ड्रक्स की जरूरत है और इसे मिलने रहे है इसके पास पैसे भी नहीं है तो लीटल से वो पैसे मागती है लिटल इसे दे नहीं रहा होता तो जबरदस्ती इसके pocket वेगरा चेक करने लग जाती है लिटल race करने के लिए अपने room में जा रहा होता है तो उसे कहती है कि तुम्हें आप school जाना है वो घर से उसे बाहर निकाल देती है school से लिटल जब Teresa के पास जा रहा होता है लिटल लर जाता है और केता है कि मुझे कोई भी trouble नहीं चाहिए उसका classmate फिर उसे छोड़ देता है आज लिटल को घर पर भी नहीं जाना होता और Teresa को भी मिलना नहीं होता तो डिरेक्ली बीच पर आ जाता है बीच पर थोड़ी देर बाद केविन आता है केविन यहाँ आसपास रहता है तो उसे देखकर यहाँ सप्राइस्ट होता है केविन हमेशा उसे black बुलाता है यह उसके लिए उसने nickname रखा होता है लिटल उसे पूझ भी लेता है क्यों तु मुझे black बुलाते हो वो कहता है कि मैं पैर से बुलाता हो तुमारे लिए एक nickname है केविन के पास ड्रग से भरी हुए एक cigarette होती है वो लिटल को दे देता है यह फिर बाती करने लज जाते है केविन उसे कहता है कि कितनी cold यह हवा आ रही है इसे महसूस करकर बहुत ही शान्त लगता है जिसा सब कुछ ठहर चुका है लिटल कहता है कि इतना शान्त है कि खुद की heart beat में सुन सकता हो केविन कहता है कि इतना सही है कि रोना आ जाए लिटल बोलता है कि क्या तुम रोते हो तो कहता है कि नहीं मैं सिब बोल रहा था लिटल कहता है कि मैं बहुत रोता हू मुझे बहुत सारी चीजे करने का मन करता है यानि कि उसके जो classmates है या जो world है इसे उसे जगर जाना है इसा उसे हमेशा लगता रहता है केविन और शायरोन फिर एक दूसरे का हाथ पकरते है और वो एक दूसरे को किस कर लेते है केविन फिर लीडल को अपने घर छोड़ देता है वो उससे बोचता है क्या तुमने ऐसा कुछ कभी किया था लीडल ने ऐसा कुछ भी नहीं किया होता वो नौड करता है और वहाँ से चला जाता है लिटल जब घर पर आता है तो उसकी मदर उसे फिर से पैर से अपने पास बुलाती है इसकी जो मदर है यह जब भी clean होती है यह ड्रक्स बर नहीं होती तो यह बहुत ही अच्छी पैरेंट होती है ड्रक्स के नशे में जब वो peaceful होती है, तब भी वो अच्छी parent बन जाती है, जब भी वो drugs कर रही होती है, जब उससे craving हो रही होती है, तो यह कुछ भी करने लग जाती है, यह एक responsible parent नहीं रहे थी, वो यहाँ रात में लिटल से कहती है, कि वो उससे बहुत प्यार करती है, ने जो गहम होता है, इसमें यह किसी और के पास point करेगा, केविन जो है, इसे जा कर उससे मानना पड़ेगा, अगर कोई blame आया, तो यह केविन पर नहीं आएगा, यह classmate पर ही आएगा, यह classmate फिर केविन से कहता है, हम फिर से करना चाहिए, इस भार का जो target होता है, यह little होता है यानि कि अब केविन को little को मानना पड़ेगा, जब school खतम होती है, तब little के सब classmate उसे घेर लेते है, केविन को उसे मारने के लिए बोलते है, केविन उसे एक पंच करता है, कि तुम नीची ही जुक करो, केविन उसे मार रहा है, तो little को बहुत ही बुरा लगता है, और वो न इसका नाम तुम बताना पड़ेगा, तुम जिस सब से गुजर रहे हो, यह मैं समझ सकती हो, little केता है, तो एक कुछ भी नहीं पता, कि मैं क्या मैसूस कर रहा हूँ, little केविन पर रैट नहीं करना चाता, little किसी का भी नाम नहीं बताता, और वहाँ से चला जाता है, निक्स लाइफ का time period खतम हो जाता है, पहला जो time period था, उसे little बुलाय गया था, पर इस time period को sharon बुलाय गया था, अब little की शारन में transition हो चुके है, इसमें करे जा चुका है, और अब यह जेल में जा चुका है, अब जो next time period हमें दिखाये जाता है, इसमें little अब बढ़ा हो चुका है ये fully grown man बन चुका है अब ये शायरोन बन चुका है तो हम इसे शायरोन ही पुकारेंगे इस time period का नाम उन्होंने black रखा है इसका जो significance है ये movie के last में मैं आपको बताऊँगा जब हम इस बार शायरोन को देखते है ये body builder बन चुका है ये सही तरीके से reach भी हो चुका है इसके पास apartment, एक अच्छी गाड़ी ये सब कुछ है वहाँ जिस तरह से drug dealer था उसी तरह से ये भी drug dealer बन चुका है ये किसी और शहर में रहता है वहाँ जिस तरह से city में गुमता था सब report वेगरा लेकर घर चला जाता था उसी तरह से शहरान भी अब करता है बच्मन में शहरान बहुत ही शाय था ज़्यादा कुछ बोल नहीं पाता था अब बढ़ा हो चुका है तो उसमें बहुत ज़्यादा confidence आ चुका है ये किसी को भी डरा सकता है, धमका सकता है अब ही वो ज़्यादा कुछ बोलता ने पर वो सही तरीके से आप बोल लेता है उसका street dealer उसके flat बराता है उसे पैसे देता है तो शायरन उसे कहता है तुमारे पास आज कुछ कम पैसे है ये dealer थोड़ा सा डर जाता है उसे धमकाता है यह dealer कहता है कि मैंने सब कुछ लाया है शारण उसे धमकाता है कहता है कि क्या तुम मुझे liar बुला रहे हो यह situation ज़रा tense हो जाती है तब शारण हस देता है वो कहता है कि मैं सिर्फ तुम्हारा मजा कले रहा था इसा कुछ भी नहीं है तुम्हें इस बार बहुत ही अच्छे पैसे लाये है उसे वो पैसे देता है और वहाँ से निकाल देता है जब रात हो जाती है तो शारण की अंशरिंग मशीन पर एक मैसेज आता है इसकी मदर कहता है उसकी मदर उसे कहती है कि तुम मुझे विजीट करने के लिए आ सकती हो वो उसे मि्स करती है उसे मिलने के लिए उसे आना चाहिए वो इस मैसेज पर उसे बता दिये लिटल को रात में नीन मेंगरानी आती तो वो अरकाट व्यकरा करता है थोड़ी दिर बाद उसे एक call आता है यह जो call होता है यह केविन का होता है जब केविन अपने आपको इंट्रडूस कराता है तो शारवन बिलिव नहीं कर पाता केविन कहता है कि टेरे सासे मैंने तुम्हारा number लिया था केविन पुछता है कि क्या तुम्हें याद है कि मैं कौन हूँ वो कहता है कि हाँ मुझे मालूमें कौन बोल रहा है केविन कहता है कि मैं जोज या अटलांटा में रह रहा हूँ यानि कि शारवन की मदर जहां रह रहे हुती है वो ही वो रह रह रहा होता है केविन उसे sorry कहता है वो कहता है कि जो सब हुआ इसके लिए मुझे बहुत ही बुरा फिल होता है यह सब होना नहीं चाहिए था केविन अब shape बन चुका होता है इसने भी कुछ गिलित रास्ते चुने थे और इसकी वज़े से वो जेल में जा चुका था जेल से वापस आने के बाद इन्हें प्रोबेशन करना पड़ता है इसे एक steady job चाहिए इसलिए एक cook बन चुका है वो Sharon को कहता है कि कभी तुम यहाँ आए तो मैं तुमारे लिए cook करूँगा Sharon figure out नहीं कर पाता कि इसने इसको क्यों कॉल किया है केविन उसे कहता है कि रेस्टारण में एक आदमी आया था उसने एक गाना चलाया था इसके बाद तुमारी याद मुझे आ गए इसलिए उसने call उसे किया होता है यही ये call खतम हो जाता है और हमें Sharon अब drive कर रहा है यह हमें दिखता है वाडलांडा में आ रहा है पहले वो अपने मदर से मिलने जाता है Sharon को रात में बुरे सबने आते है यह उसकी मदर को पता है उसकी मदर उसे कहती है किसी से तुम इसके बारे में बात कर सकते हो प्रोफेशनल से बात कर सकते हो शारौन इस पर कुछ भी नहीं बोलता शारौन की मदर्ज होती है अब ओल एज फैसलिटी में होती है अब एक लीन हो चुकी है डगस वहरा कुछ भी नहीं करती इसे पता है कि शारौन क्या काम करता है यह फिर उसे अडवाइस करती है वो कहती है कि मैं बुरी थी मैं जो सब काम की है यह बहुत गलत की है पर तुम्हें भी यह करना पड़ेगा ऐसा कुछ भी नहीं है तुम अमनी लाइफ सही से कर सकते हो तुमारे पास चांस है कि तुम सही रास्ते पर चल सकते हो शैरोन फिर वहाँ से जाने लग जाता है उसे बेटने के लिए बोलती है वो कहती है कि तुम्हें पता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ तुम्हारा सब कुछ अच्छा हो यही मैं चाहती हूँ ये उसे स्वारी बोलती है और ये दोनों रोने लग जाते है शारण फिर केविन जहां काम करता है वहाँ आता है केविन उसे पहले पहचाने नहीं पाता उसे बुछता है कि तुम कैसे आ गए शारण कहता है तुमने मुझे कहा था ये तुम मेरे लिए कुक करोगे इसलिए मैं आया हूँ केविन कहता है कि तुम्हें देखकर लगता नहीं कि तुम्हें खाने भी नहीं कुछ कमी है और हो कहता है कि मैंने बोला था इसलिए अब उसके लिए वो कुक करने लग जाता है केविन उसके लिए डिशेश वगरा लेकर आता है वो इसके पास वाइन भी होती है ये भी वो पूर करता है शारान बोल रहा होता है कि मैं पिता नहीं क्योंगी वो इसे टेस्ट नहीं कर पाता इसके बाद शारान बिना टेस्ट के ही इसे पी लेता है केविन ने शार Apron के लिए जो डिनर बनाया होता है, शार STEM को बहुत ही अच्छा लगता है ये केविन नोटिस करता है, केविन अब रेस्टोरन चला रहा होता है, तो उसके कुछ काम होता है, तो यहां काम कहने लग जाता है अपना काम खतम होने के पाद वो फिर से Gavin के पास आता है Gavin अपना wallet निकालता है उसका जोस्तन होता है यह Sharon को दिखाता है उसे कहता है स्कूल में मेरी गल्फरेंड होग करती थी Sharon को पता होता है कि यह कौन थी वो कहता है कि उसके साथ ही मैंने शादी कर ली थी यह बहुत ही यंग थे तभी इससे बच्चा हो चुका था अब उसके और उसके वाइफ का डिवॉस हो चुका है यह भी शारॉन को पता चलता है यह शारॉन से पूछता है यह इंसिडेंट के बाद इसने क्या किया है शारौन उसे कहता है कि जेल में मेजूवियों में चला गया था वहाई गैंस्टर से उसकी मुलागात हुई थे उसके लिए इसने काम करना शुरू कर दिया और जिस तरह से टाइम गुजरता गया इसे अच्छे से काम करता गया और एक बड़ा डिलर अब ये बन चुका है केविन सप्राइस चुता है कि एक काम वो कर रहा है शारौन कहता है कि जो है वो है केविन ये मानने के लिए रेडी नहीं होता वो कहता है कि तुम ऐसे नहीं हो तुम ये नहीं कर सकते है शारण केविन से पूछता है क्यों तुमने मुझे यहां बुलाया है केविन उसे बोलता है कि मैंने तुम्हें बताया था कि एक आदमी आया था उसने गाना चलाया था जिससे मुझे तुम्हारी याद आगे शारण को इस पर बिलिव नहीं हो पाता केविन फिर उठता है और एक गाना चलाता है इस गाने में दो लवर एक दूसरे जुदा हो गए थे जब वो फिर से मिले है तो भी इसको बहुत ही अच्छा लग रहा है यह इस गाने के बोल होते है जब केविन की शिफ्ट खत्म हो जाती है तो शायरोन और वो गाड़ी में केविन की घर पर आ जाते है शायरोन ने बहुत पी ली होती है तो इसलिए उसे जारा डीजी मैसूस होने लगता है केविन उसके लिए कौफी बना रहा होता है केविन उसे कहता है कि मैं तुम्हें समझ नहीं पा रहा वो कहता है कि लास्ट टाइम जाने के बाद मैं अब फिर से रोज अब हुआ हूँ मैं जैसा था वो गलत था मैंने आप काम किया है और मैंने अमने लिए कुछ बना लिया है मेरा जो पास था इसे मैं आप उपर उठ चकाओ केविन कहता है कि ये भी सही है शारौन केविन के बारे में पुछता है केविन कहता है कि लोग हमेशा मुझे जो भी करने के लिए बोलते रहे वो मैं करता रहा कभी मुझे जो फॉलो करना था जो मुझे अच्छा लगता था जो मुझे करना था ये कभी मैं करनी पाया शारण उसे पूछता है कि अब क्या केविन कहता है कि अब तो मैं मेरे सन के लिए जीता हूँ अपने सन से वो बहुत ही प्यार करता है और जो फैमिली उसे चाहिए थी वो फाइनली उसके पास है अब जो भी सब वो करता है अपने son के लिए करता है इस family को sustain करने के लिए करता है Sharon फिर उसे कहता है कि तुम ही एक आदमी हो जिसने मुझे touch किया था Kevin फिर उसके पास दाता है और एक दूसरे को सहारा दे रहे है यह हमें दिखता है इस scene के बाद हमें छोटा Sharon दिखाए गया है इस scene का अब हम meaning देखेंगे जैसे हम छोटे होते है तो हमारा जो भी struggle होता है यह control के लिए होता है जैसे हम बड़े होते चाते है तो अपने आप पर हमारा control आता रहता है अब जो situation है इसको भी हम control कर सकते है इसके लिए जो भी सब चीज़े हमें करने होती है या कुछ न कुछ पैसे कावाना यह सा हम अब करते है जो मारे life का जो control होता है यह हम पाते रहते है जब आप किसी relationship में आतो तो एक control पाने के लिए आपने आपको जैसे बनाया है जिस तरह से खुट के पास हम एक shield wall बना कर रखते है वो सब हम तोड़ देते है हम जैसे है इसा इस आदमी को हमें दिखाना पड़ता है जैसे हम छोटे थे जिस तरह से हम world को देखते थे जैसा हम महसूस करते थे relationship में हम फिर से वैसे महसूस करने लग जाते है Sharon जब Kevin के पास होता है तो वो वैसे ही महसूस करता है इसलिए हमें जब Sharon छोटा था उसका एक scene दिखा गया है यह जो time period था इसका नाम black था Kevin उसे black बुलाता था Sharon अब Kevin का black बन चुका है Sharon बच्वयन में weak था उसे लोगों से कैसे डट कर सामना करना है यह कभी भी नहीं आता था अब जो बेब बड़ा हो चुका है तो अपने आपको इसने खड़ा कर लिया है अब यह world का सामना कर पाता है पर फिर भी अकेला ही होता है अब जब वो Kevin से मिल चुका है अब वो अकेला नहीं है जैसा Sharon है Kevin उसे वैसे ही जानता है एक दूसरे का सहरा बन चुके है इस last frame के साथ यह movie एंड होती है growing up पर यह बहुत beautiful movie थी और आपको यह वीडियो अच्छा लगाओगा तो फिलिस इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो इसलिए इस channel को subscribe करना भी consider कीजिए bell notification icon भी दबा दीजिए यानि कि आपको सब videos मिलती रहे है हम फिर से मिलेंगे और एक अच्छी movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप आपने आपका खैल रखिये